हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Glorious study point class में। मैं Shivam sharma. दोस्तों आज हम अपने इस वीडियो में ईवीएस के कुछ क्वेश्चन करेंगे। पिछले वाले वीडियो में हमने सीडीपी यानी चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी के क्वेश्चन किए थे। उस वीडियो का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपलोड कर दूंगा, आप उसे भी अच्छे तरीके से देख लें। आज के इस वीडियो में हम 30 क्वेश्चन यानी 30 क्वेश्चन हमारे किसके रहेंगे, ईवीएस के रहेंगे। आपको मैंने बता दिया था कि इसमें से क्या होता है, 15 क्वेश्चन आपके किसके पेडागोजी के रहते हैं और 15 क्वेश्चन आपके नॉर्मल रहते हैं, जो आपके 1 से लेकर यानी एक क्लास से लेकर पाँचवीं क्लास यानी फिफ्थ क्लास तक क्या रहेगा, सिलेबस के अकॉर्डिंग रहते हैं। उनके अंदर ही आपके क्या पूछे जाते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यूटेट फर्स्ट में आपका जो है प्राइमरी लेवल का रहता है एग्जाम, यानी 1 से लेकर 5 तक के जो बच्चे हैं उनका सिलेबस आपका रहेगा। उनसे के उनके बीच से ही आपके क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ईवीएस की बुक से ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हम 30 क्वेश्चन क्लियर करेंगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको यूटेट से रिलेटेड नई से नई न्यूज़ मिलती रहे और लेटेस्ट पेपर आपके सामने अपडेट होते रहें, ठीक है। हम डेली एक वीडियो अपलोड करेंगे यूटेट से पेपर से रिलेटेड। आपके एग्जाम को एक मंथ रह गया, एक मंथ में ही आपने क्या करनी है, अपनी सारी तैयारी करनी है। तो चैनल के साथ जुड़े रहें और हर एक वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, जिससे आपका क्या हो, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखेंगे यहाँ पे लिखा है यूटेट फर्स्ट उत्तराखंड अध्यापक पात्रता परीक्षा प्राथमिक स्तर यानी 1 से 5 तक, यानी प्राथमिक स्तर का मतलब हुआ प्राइमरी लेवल के लिए। तो हमने जो आज क्वेश्चन पढ़ने ईवीएस के पढ़ने, जिसे हिंदी में आप पर्यावरण अध्ययन कहेंगे, ठीक है। अब आ जाते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। देखो फर्स्ट क्वेश्चन में आपका लिखा हुआ है खाद्य श्रृंखला के अनुसार सर्व, सर्वाहारी जीव है, यानी कह रहा है कि खाद्य श्रृंखला के अनुसार अगर हम देखें, यानी फूड चैन के अनुसार अगर देखें, फूड चैन के अनुसार अगर हम देखें तो सब चीज़ों को खाने वाला जीव कौन सा है। तो आप इसमें जो टिक लगाएंगे, देखो अभी इसको थोड़ा सा स्क्रॉल ऊपर की तरफ कर लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे सबसे आप देखेंगे हिरन जो है, हिरन देखो पहला ऑप्शन दे रखा है हिरन, दूसरा दे रखा है आपका शेर, और फिर आपका दे रखा है चीता। तो आप इसमें देखेंगे, और चौथा वाला आपका दे रखा है मनुष्य। तो आप इसमें से देखेंगे कि खाद्य श्रृंखला के अनुसार सर्वाहारी, सर्वाहारी का मतलब होता है कि शाकाहारी और मांसाहारी दोनों, यानी जो इस तरीके का, इस तरीके का क्या करता है फूड, यानी फूड खाता है, यानी कहने खाना का भोजन खाएगा, यानी जो दोनों चीज़ों को खाता है, या मांसाहारी भी होगा और शाकाहारी भी होगा। तो उसमें आप कौन सा टिक लगाएंगे, देखो हिरन आपका होगा नहीं, ठीक है, शेर आपका होगा नहीं, चीता आपका होगा नहीं, क्योंकि ये सब क्या हैं आपके, क्या हैं, एक ही उस पर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। पर जो मनुष्य है आपका क्या होगा, आपका क्या होगा सर्वाहारी, यानी क्या कहते हैं आपका शाकाहारी भी होता है और मांसाहारी दोनों होता है। तो इसलिए आप क्या कहेंगे, सर्वाहारी के लिए आप किसको टिक करेंगे, मनुष्य को टिक करेंगे। उसके बाद अगला वाला आपका आ गया है, देखेंगे यहाँ पे वायुमंडल की सबसे निचली परत है, सबसे निचली परत आपकी कौन सी होगी? देखो समताप मंडल आपकी सबसे निचली परत नहीं होती, आयन मंडल आपकी सबसे निचली परत नहीं होती, और ना ही आपका क्या होगा, क्षोभ सीमा होगी। जो आपका ट्रोपोस्फेयर ट्रोपोस्फेयर होता है वही आपका क्या होगा, सबसे निचली परत आपकी होती है। तो आपका सेकंड वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है सुंदरलाल बहुगुणा कौन थे, तो ये तो हर कोई बता देगा क्योंकि सुंदरलाल बहुगुणा बहुगुणा जो थे वो पर्यावरण संरक्षण से क्या थे, रिलेटेड थे, यानी उससे जुड़े हुए थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, भारत की सार्वजनिक भारत की सार्वजनिक क्षेत्र की हवाई सेवा है। आपको सबको पता है भारत की जो है सार्वजनिक क्षेत्र की हवाई सेवा जो है वो कौन सी होगी। देखो इसमें से आप जो चेक करेंगे हमारा 21 24 क्वेश्चन जो है आपका इसका ऑप्शन जो रहेगा एयर इंडिया, ठीक है। ये जो इसका आंसर कौन सा रहेगा, एयर इंडिया आपका इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। हम फटाफट से इन तीस क्वेश्चनों को कर लेंगे, आपके कंसेप्ट यानी डाउट भी क्लियर कर दिए जाएंगे। देखो इनमें से बोल रहा है निम्न में से निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, ठीक है। पहला बोल रहा है मधुबनी पेंटिंग है एक, भागलपुर एक सूती कपड़ा है, ठीक है। उसके आगे नीचे भी चलते हैं, गया किससे रिलेटेड, केला कह रहा है, और मुजफ्फरनगर किससे, लीची से। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही नहीं होगा, यानी हमारा जो है 25 वाले का जो है आपका कौन सा आंसर इनमें से सही नहीं होगा, यानी आपका इनमें से जो आंसर सही नहीं रहेगा सी वाला है। सी जो है गया जो है केला है जिससे बोल रखा है, बिहार के लिए बोला गया कहाँ आपका आता है, बिहार में आता है। बिहार में क्या है, केले केला की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, यानी ये सही नहीं है।
और कदू नहीं उसकी कमर इस उसकी होया था एक बार टाइफाइड सी शायद। अदू नहीं उसकी कमर सीधी हुई।
लिखा है यहाँ पे अगला अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, बिहार राज्य में दक्षिण से उत्तर की ओर बहने वाली, बिहार राज्य में दक्षिण से उत्तर की ओर बहने वाली, यानी कह रहा है साउथ से नॉर्थ की ओर बहने वाली ऐसी कौन सी रिवर है, आप उसका नाम बताएंगे। 26 नंबर का जो आपका क्वेश्चन है आप उसमें नाम बताएंगे। देखेंगे यहाँ पे 26 वाले में आप देखो पहले पहले नंबर है पुनपुन, दूसरे पे है गंगा, फिर कोसी, फिर सरयू, ठीक है। तो आप बिहार राज्य की बात करेंगे तो बिहार राज्य में आप देखेंगे पहला वाला जो ऑप्शन आपका ए है पुनपुन, वो आपका सही रहेगा। पुनपुन नदी जो है आपकी किस तरफ से, दक्षिण से उत्तर की ओर, यानी साउथ से किस तरफ बहती है, नॉर्थ की ओर बहती है। उसके बाद आपसे बोल रहा है 127 में भारत में सबसे लंबे सड़क नदी पुल का नाम बताना है। भारत में क्या कह रहा है, सबसे लंबे, सबसे लंबा सड़क नदी पुल कौन सा है ये आपको बताना है 27 का। तो इसमें ये सब आपको लगभग लगभग सभी लोग इसको जानते हैं कि ये सबसे बड़ा पुल कौन सा है, महात्मा गांधी सेतु, ठीक है। महात्मा गांधी सेतु क्या है, नदी पे बना हुआ सबसे लंबा पुल है।
उसके बाद आ रहा है निम्नलिखित में से मुख्य रूप से किसकी कमी से एनीमिया होता है। देखो 28 नंबर का जो क्वेश्चन है, किसकी कमी से एनीमिया होता है, तो एनीमिया जो होता है किसकी कमी से होगा, लौह तत्व की, यानी जब आयरन की कमी हो जाती है बॉडी में तो हमें किसके एनीमिया रोग हो जाता है, ठीक है। उसके बाद इसमें लिखा है मच्छरों द्वारा फैलने वाला रोग, मच्छरों द्वारा कौन सा रोग होता है, देखो खसरा होगा नहीं, चेचक होगा नहीं, तपेदिक होगा नहीं, क्या होगा, डेंगू, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे लेह लद्दाख का मुख्य जीव है, लेह लद्दाख का मुख्य जीव है, आप यहाँ देखेंगे चार ऑप्शन आपके सामने आ चुके हैं। लेह लद्दाख का जो मुख्य जीव होगा वो आपका क्या होगा यहाँ पे, याक, ठीक है। आपका ऑप्शन कौन सा राइट होगा, बी वाला आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाए। ऊँट आपका रेगिस्तान में पाया जाता है, गाय नॉर्मल जीव है, ठीक है। हाथी भी आपका क्या होगा यहाँ पे होगा नहीं, लेह लद्दाख में ठंडे इलाके में नहीं होगा, आपका क्या होगा, याक पाया जाता है वहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अपना 131 वाला क्वेश्चन देखते हैं। देखो यहाँ पे लिखा आपसी संबंधों की वह इकाई जिनके मध्य रक्त संबंध पाया जाता है। देखो साफ सीधी बात है, रक्त संबंध किसके बीच में पाया जाता है, परिवार के बीच में, तो इसको तो आप बिना सोचे समझे भी टिक लगा सकते हैं, इतना पढ़ने की भी जरूरत नहीं होगी। रक्त संबंध किसमें, पारिवारिक रिलेशन के बीच में, यानी जो फैमिली रिलेशन होता है उन्हीं के बीच में क्या पाया जाएगा, रक्त संबंध आपका पाया जाएगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार एकदम, ठीक है। इसको जरिए देखेंगे आप क्या देखेंगे, 132 वाला, अंग्रेजों ने बिहार के लोगों को किसकी खेती करने के लिए बाध्य किया, यानी 132 वाला जो है आपको ये बहुत काफ़ी पुराना टाइम की बात है, यानी अंग्रेज अंग्रेजों के टाइम की बात कर रहे हैं। अंग्रेजों ने बिहार के लोगों को किसकी खेती करने के लिए बाध्य कर दिया था, तो उस पर आप टिक लगाएं किसकी, नील की खेती, ठीक है। मैंने गोला कर दिया, ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नील की खेती करने के लिए क्या कर दिया, मजबूर कर दिया था, बाध्य का मतलब है मजबूर कर दिया था कि हाँ भाई खेती करो, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बायोगैस का निर्माण होता है। आपका क्वेश्चन नंबर 33 है, 33 में देखेंगे निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बायोगैस का निर्माण होता है, तो आप यहाँ लिखेंगे देखो अकार्बनिक पदार्थ जो हमारे होते हैं उनसे क्या होता है, बायोगैस का निर्माण होता है, ठीक है। खनिज तेल से नहीं होगा, मृत कार्बनिक पदार्थ से नहीं होगा, सीधे अकार्बनिक पदार्थ आपके रहेंगे। आम की कौन सी प्रजाति का संबंध बिहार राज्य से नहीं है, यानी 34 वाला जो क्वेश्चन आपका कह रहा है इसमें से जो आम की जो प्रजाति है कौन सी ऐसी प्रजाति है जो बिहार से राज्य से संबंधित नहीं है, तो इसका आंसर आपको हो जाए डंका, ठीक है। ये डंका जो है आपकी क्या है, बिहार राज्य से संबंधित नहीं है। यहाँ पे देखेंगे बिहार राज्य में कौन सा जिला केले की फसल में अग्रणीय है, ठीक है। बिहार राज्य में कह रहा है कौन सा जिला ऐसा है जो केले की फसल में क्या है, अग्रणीय है। 135, 135 का क्या हो जाए, डी वाला, ठीक है। उसके बाद आप आ जाते हैं 136 वाले क्वेश्चन पे, आप देखेंगे आपसे कह रहा है छात्रों की विशेष अधिगम संबंधी समस्या का ज्ञान होता है। कह रहा है छात्रों की विशेष अधिगम समस्या का ज्ञान होता है। पहला बोल रहा है इकाई परीक्षण से, दूसरा बोल रहा है वास्तुनिक परीक्षण से, तीसरा बोल रहा है निंदात्मक परीक्षण से, और फिर बोल रहा है निबंधात्मक परीक्षण से। तो इस वाले का जो होगा, जब तक हमें छात्रों की विशेष अधिगम की जो संबंधी समस्या है वो किससे पता चलती है, इकाई परीक्षण से। जब हम क्या लेते हैं, उनका यूनिट टेस्ट लेते हैं तो हमें उससे पता चल जाता है। आगे से देखेंगे आप 137 नंबर वाला जो क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे देखेंगे 137 वाले में आसपास की किसी समस्या के समाधान हेतु कौन सी विधि सर्वोत्तम है। देखो आसपास की कोई अगर समस्या उत्पन्न हो जाती है, भ्रमण होगा नहीं, पूछताछ होगा नहीं, अवलोकन आप करेंगे नहीं, सीधे क्या करेंगे, क्रियात्मक अध्ययन करेंगे नहीं, उस बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो उसको आप सुलझाएंगे। ठीक है, आप अपनी कोई ना कोई क्रिया उसमें दिखाएंगे, तभी का आप क्या करें, क्रियात्मक अध्ययन करेंगे। ठीक है, कह रहा है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का प्रमुख उद्देश्य है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है, आप सीधे सीधे इसमें टिक मारेंगे परिणामात्मक। ठीक है, परि परिणामात्मक परिणामात्मक आप जिसे टिक मारेंगे। ठीक है, thirty eight, one thirty eight का सी वाला हो जाएगा परिणामात्मक। ठीक है, उसके बाद वन थर्टी नाइन वाले में आप देखेंगे पर्यावरण अध्ययन में अच्छे परीक्षण के गुण हैं। पर्यावरण अध्ययन के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इनमें सबसे अच्छा गुण आपका कौन सा होगा। देखो वैधता ठीक है, बिल्कुल सही कह रहा है। इसमें सहजता होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक कह रहा है। वास्तुनिष्ठता होनी चाहिए, ये भी सही कह रहा है। ठीक है, तो आपके कौन सा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, राइट हो जाएगा, डी वाला राइट हो, यानी ये सभी क्या होने चाहिए, पर्यावरण अध्ययन के लिए जरूरी हैं। उसके बाद आपसे आ गया है यहाँ पे पर्यावरण अध्ययन एकीकृत विषय के रूप में किस कक्षा तक पढ़ाया जाता है, यानी पर्यावरण अध्ययन जो है एक एकीकृत विषय के रूप में किस कक्षा कक्षा तक आपका पढ़ाया जाता है। तो आपका डी वाले जो फोर्थ वाला वन फोर्टी वाले का जो आंसर रहेगा, देखो कक्षा पाँच तक की बात कर रहे हैं, प्राइमरी लेवल की बात कर रहे हैं, तो ये कहाँ तक जाएगा, कक्षा पाँच तक रहेगा, आठ तक होगा नहीं, तीन तक होगा नहीं, पूर्व प्राइमरी होगा नहीं, प्राइमरी से पहले इसे पढ़ा के कोई फ़ायदा होगा नहीं। ठीक है, 140 वाले का को 141 वाले का हम क्या पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इसका आंसर देखेंगे चारों के चारों। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य सामग्री देखेंगे। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य सामग्री में पहेलियाँ शामिल करने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है, यानी उद्देश्य नहीं है, नेगेटिव देखना है आपने। नेगेटिव की बात कर रहे हैं तो नेगेटिव ऑप्शन पे ही आप टिक लगाएंगे, इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रख लेंगे। देखो कह रहा है बच्चे के मस्तिष्क को भ्रमित करना, यानी बच्चे के मस्तिष्क को अगर आप भ्रमित कर देंगे तो वो क्या पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य सामग्री की पहलुओं को शामिल करने के लिए ठीक रहेगा। पहला बोल रहा है कि भ्रमित करना और इस, उन्हें इस भ्रम का आनंद उठाने देना। देखो ये पूरा ही सेंटेंस आपको कैसा दिख रहा है, नेगेटिव दिख रहा है। पहला एक हमने देख लिया है, पहला वाला तो हमें लग रहा है ये हो सकता है हमारा, हमने इसको क्या कर लिया है, अंडरलाइन कर लिया है। ये देखेंगे हम अभी नीचे वाले ही पढ़ लेते हैं। सृजनात्मक चिंतन विकसित करना, देखो अगर कोई बच्चा चिंतन कर रहा है तो यानी उसके बारे में जानकारी हासिल कर रहा है, ठीक है, ये नेगेटिव होगा नहीं। आलोचनात्मक चेतन शक्ति का विकास, देखो विकास कर रहा है तो ये भी नेगेटिव नहीं होगा। तर्क शक्ति का विकास, इसमें भी डेवलपमेंट हो रहा है, यानी उसकी सोचने की शक्ति क्या और ये बढ़ रही है, तो ये तीनों तो हमारे क्या हो जाएंगे, राइट रहेंगे। ये हमारा रॉन्ग, यानी कहने का मतलब है जो नेगेटिव सेंस वाला है वो आपको फर्स्ट वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका, राइट रहेगा, ठीक है। 141 का ए हमारा हो गया है। उसके बाद हम देखेंगे आपका योजना विधि, आप यहाँ पे आ गए हैं। 142 की बात कर रहे हैं, 42 नंबर वाला जो क्वेश्चन है हमारा, उसका आप देखेंगे योजना विधि के मुख्य सोपान हैं। योजना विधि के मुख्य सोपान, पहला बोल रहा है आंकड़ों का संकलन यानी समस्याओं की पहचान, फिर निष्कर्ष, फिर समाधान। यानी पहले क्या करेंगे आप, आंकड़ों का संकलन करेंगे, फिर समस्याओं की पहचान करेंगे, फिर निष्कर्ष निकालेंगे, फिर समाधान। यानी कंक्लूजन आप पहले ही दे देंगे और उसके बाद फिर आप समाधान करेंगे। तो ये तो पहले ही गलत हो गया, इसमें तो कोई टिक लगाने की आपको ज़रूरत है ही नहीं। सोचना पहले समस्या की पहचान करेंगे, बिल्कुल सही बात है, फिर आंकड़ों का संकलन करेंगे, फिर निष्कर्ष करेंगे, फिर समाधान करेंगे, ठीक है। तो आपका ये इसको भी रोक देते हैं, अभी आगे और ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद हम आगे बात करेंगे। पहले वाला ऑप्शन एक बार दोबारा से पढ़ लें क्या, पहले लिखा आंकड़ों का संकलन फिर समस्या की पहचान, नहीं इसमें निष्कर्ष आ सकता है, कंक्लूजन निकालने के बाद हम क्या कर सकेंगे, उसका सॉल्यूशन कर लेंगे, ये तो राइट हो जाएगा। बट आंकड़ों का संकलन अगर हम पहले कर लेंगे तो समस्या की पहचान हम क्या करेंगे, बाद में करेंगे, नहीं ये गलत हो जाएगा। समस्या की पहचान हमें पहले करनी पड़ेगी, फिर आंकड़ों का संकलन होगा, ठीक है। तो पहला वाला तो बिल्कुल गलत है, पहला वाला तो बिल्कुल होने से रहा। अब थर्ड वाले की बात करते हैं, आंकड़ों का संकलन, ये भी गलत हो गया है। समस्या की पहचान हमने कर ली, फिर डायरेक्ट निष्कर्ष निकाल दिया, फिर आंकड़ों का संकलन, ये भी नहीं होगा, और इसके बाद ये भी नहीं होगा। फर्स्ट वाला तो आपको ऐसे ही नहीं होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा, बी वाला आपका राइट हो जाएगा। आगे से ये बोल रहा है 143 वाले क्वेश्चन में, अंग्रेजी के करिकुलम का पर्यावाची है। अंग्रेजी के करिकुलम का जो पर्यायवाची है आपका क्या रहेगा, यहाँ पे आप देखेंगे पाठ्यक्रम। करिकुलम किससे जुड़ा हुआ है आपका, पाठ्यक्रम से जुड़ा है। करिकुलम का अगर आप हिंदी मीनिंग निकालेंगे तो सीधे आपका क्या निकल के आता है, पाठ्यक्रम निकल के आएगा, ठीक है। ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ पे देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आंकलन यानी जिसे आप इंग्लिश में बोलेंगे फॉर्मेटिव असेसमेंट के लिए उचित उपकरण नहीं है। देखो फिर आ गया नेगेटिव, कौन सा सेंटेंस आ गया, नेगेटिव सेंटेंस आ गया 144 वाला आपका नेगेटिव। तो आप देखेंगे इसमें सत्र परीक्षा ये बिल्कुल सही है, ये तो नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव थिंकिंग है। मौखिक परीक्षा ये भी पॉजिटिव है, प्रश्नोत्तरी और खेल ये भी पॉजिटिव है, पर दत्त कार्य जो आपका क्या होगा ये नेगेटिव होगा। तो आपका आंसर नंबर कौन सा राइट हो जाएगा, डी वाला आपका राइट हो जाएगा, यानी ये दत्त कार्य आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ लिखा है पर्यावरण अध्ययन में कौन सा विषय सम्मिलित नहीं है। पर्यावरण अध्ययन के लिए आपका कौन सा विषय इसमें सम्मिलित नहीं किया जाएगा। 145 वाले की बात कर रहा है, देखो भूगोल इसके अंदर शामिल किया जाता है, विज्ञान के भी कुछ क्वेश्चन आपके शामिल होते हैं, सामाजिक अध्ययन भी आपका होता ही है, बस गणित का इसमें यूज़ नहीं किया जाता। ठीक है, आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा, जिसमें मैंने सर्कल कर दिया, यानी गणित, यानी डी वाला आपका राइट हो जाएगा, यानी सम्मिलित गणित को सम्मिलित इसके अंदर नहीं किया जाता। इसमें बोल रहा है बिहार राज्य में पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक का निर्माण किसने किया। बिहार राज्य में पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक का निर्माण किसने किया। तो बिहार राज्य की हम यहाँ बात कर रहे हैं तो 146 वाले का जो आंसर रहेगा आपका S C E R T, S C E R T जो है इसने क्या करा था, पर्यावरण अध्ययन की पुस्तक का पाठ्य पुस्तक का निर्माण किया था। उसके बाद आगे से बोल रहा है पेडागोजी के क्वेश्चन आपके चल रहे हैं। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण हेतु अध्यापक को किस विधि के उपयोग से बचना चाहिए। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण हेतु अध्यापक को किस विधि के उपयोग से, पर्यावरण अध्ययन के लिए शिक्षण हेतु अध्यापक को किस विधि के उपयोग से बचना चाहिए, यानी उसे कैसी विधि का यूज़ नहीं करना चाहिए। तो 147 वाले का हम आंसर देखेंगे, योजना विधि, यानी उसे योजना विधि जो है उसका यूज़ नहीं करना चाहिए, इससे उसको क्या करना चाहिए, बचा रहना चाहिए। समस्याओं का समाधान विधि का यूज़ करेगा, भ्रमण विधि का भी क्या करेगा वो इस्तेमाल करेगा कि कहीं इस चीज़ को पढ़ेगा यानी सीखेगा उसके बारे में। ठीक है, व्याख्यान विधि को भी उसने क्या कर, व्याख्यान जितना अच्छा करेगा उतना बच्चों को क्या होगी, उतनी ज़्यादा नॉलेज होगी। उसके बाद आपका ऑप्शन इसमें योजना विधि रहेगा बी वाला। एट्थ वाले को देखेंगे, पर्यावरण अध्ययन का प्रमुख उद्देश्य क्या है। देखो यहाँ पे कोई प्रश्न है आपका, पर्यावरण अध्ययन का प्रमुख उद्देश्य आपका क्या है। तो पर्यावरण अध्ययन का मुख्य उद्देश्य क्या होगा, लिखा है पर्यावरण से सामंजस्य बनाना, जीव संरक्षण, प्रदूषण उन्मूलन, इनमें से सभी। देखो 48 वाले की हम बात कर रहे हैं तो 48 वाले का आपका रहेगा पर्यावरण अध्ययन की बात कर रहा है, तो देखो इसमें हम बात करेंगे पर्यावरण से सामंजस्य बनाना। ठीक है, ये सामंजस्य बनाएगा तो ये सब चीज़ें उसकी बीच में ही क्या हो जाएंगी, इंक्लूड हो जाएंगी। ठीक है, तो जीव संरक्षण अलग अलग से, प्रदूषण ये दोनों अलग अलग दे रखे हैं। ठीक है, ये दोनों अलग अलग दे रखे हैं, तो हमारा कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बिल्कुल ये फर्स्ट वाला आपका राइट है, क्योंकि इसके अंदर आपका क्या हो जाएगा, जीवन, जीव संरक्षण और प्रदूषण उन्मूलन दोनों आ जाएंगे। ठीक है, आप यहाँ देखेंगे दूरदर्शन के राष्ट्रीय चैनल पर पर्यावरण अध्ययन से संबंधित कार्यक्रम। देखो दूरदर्शन जो हमारा चैनल डीडी नेशनल चैनल जो आता है उसके, उसमें जो पर्यावरण से संबंधित अध्ययन यानी कार्यक्रम आता है उसका क्या नाम है? उसका नाम आपका 149 वाला जो ऑप्शन है उसका नाम है नया सवेरा। नया सवेरा जो है आपका वो आपका किससे संबंधित है? पर्यावरण अध्ययन से संबंधित है। देखो हमारे जो ईवीएस का है, ये जो हमने थर्टी क्वेश्चन लिए थे, थर्टी क्वेश्चन में जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा वन फिफ्टी क्वेश्चन, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय, प्रत्यय यानी कंसेप्ट जिसकी बात हम करते हैं, पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम में सम्मिलित नहीं है। फिर नेगेटिव आ गया है। देखो पर्यावरण से संबंधित नहीं है, नेगेटिव की बात कर रहा है तो आप बात करेंगे नेगेटिव की बात करेंगे तो पर्यावरण से संबंधित हमारा कौन सा नहीं है, परिवार की बात कर रहा है, परिवार इससे पर्यावरण से संबंधित नहीं है। ठीक है, वातावरण आएगा, अर्थतंत्र आएगा, मानव आएगा, ठीक है, बट परिवार इसके अंदर नहीं आएगा। तो आपका ये ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। तो इसी तरीके से आज हमने ईवीएस के भी थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। इससे पहले हमने सीडीपी के क्वेश्चन किए थे, आज हमने ईवीएस के क्वेश्चन करे हैं। कल हम दूसरे सब्जेक्ट यानी मैथ के या किसी भी इंग्लिश के या आपके हिंदी के थर्टी क्वेश्चन लाएंगे। हम डेली एक एक वीडियो अपलोड करेंगे। आपकी बेस्ट तैयारी हमने यूटेट की करवानी है। ठीक है, तो चैनल पे बने रहिए। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। ठीक है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.